नमस्कार साथियों, आज हम निर्वाचन के अंतिम और महत्वपूर्ण चरण मतगणना के संबंध में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। मतगणना में दो तरह की मतगणना होती है, एक डाक मतपत्रों की गणना और दूसरी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में डाले गए मतों की गणना। आज का वीडियो मुख्यतः फोकस रहेगा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में डाले गए मतों की गणना किस तरह से की जाएगी। ईवीएम की गणना डाक मतपत्रों की गणना प्रारंभ होने के 30 मिनट के पश्चात प्रारंभ होगी। स्ट्रांग रूम से मतगणना टेबल तक केवल कंट्रोल यूनिट और उसके साथ मतपत्र लेखा प्रारूप सत्रह गा लाया जाएगा। काउंटिंग हॉल में कुल 14 टेबलों की व्यवस्था सामान्य रूप से की जाती है। आवश्यकता अनुसार टेबलों की संख्या बढ़ाई जा सकती है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की जो गणना है वह राउंड वाइज की जाती है। टेबलों की संख्या और मतदान केंद्रों की संख्या के आधार पर राउंड निर्धारित होते हैं। जितने टेबल लगे हुए होते हैं उतने मतदान केंद्रों की कंट्रोल यूनिट को पहले राउंड में लाया जाता है। अगर काउंटिंग हॉल में कुल 14 टेबलें लगी हुई हैं तो मतदान केंद्र क्रमांक 1 से लेकर के 14 तक की कंट्रोल यूनिट प्रत्येक टेबल में क्रमवार लाई जाएगी। यदि इन 14 मतदान केंद्रों के बीच में कोई सहायक मतदान केंद्र पड़ता है तो सहायक मतदान केंद्र की गणना अलग टेबल में की जाएगी। ऐसी स्थिति में कुल 13 मतदान केंद्र और एक सहायक मतदान केंद्रों की ईवीएम की गणना प्रथम राउंड में की जाएगी। प्रत्येक टेबल में किस मतदान केंद्र की कंट्रोल यूनिट की गणना की जानी है यह पूर्व निर्धारित होती है। जैसे ही कंट्रोल यूनिट और मतपत्र लेखा संबंधित टेबल में पहुंचता है, उस टेबल के गणना पर्यवेक्षक का प्रथम दायित्व यह होगा कि वह कंट्रोल यूनिट के केयरिंग केस में लगे हुए एड्रेस टैग से मिलान करके यह सुनिश्चित कर ले कि वो उसी टेबल का को के लिए निर्धारित मतदान केंद्र की कंट्रोल यूनिट है। साथ ही एड्रेस टैग को संबंधित टेबल के लिए निर्धारित मतगणना एजेंटों को भी दिखा करके उनको भी, उनसे भी पुष्टि ले ले कि यह कंट्रोल यूनिट इसी टेबल पर गणना की जानी है। तत्पश्चात मतगणना पर्यवेक्षक केयरिंग केस में से कंट्रोल यूनिट को बाहर निकालेगा। केयरिंग केस से कंट्रोल यूनिट को निकालने के पश्चात वह कंट्रोल यूनिट के यूनिक आईडी का मिलान भी मतपत्र लेखा सत्रह सी में पीठासीन अधिकारी द्वारा लिखे गए नंबर से करेगा और इस बात की पुष्टि संबंधित मतगणना एजेंटों से भी कराएगा। साथ ही साथ कंट्रोल यूनिट में लगे हुए पेपर सील के क्रमांक का भी मिलान मतपत्र लेखा 17 सी से किया जाएगा और गणना अभिकर्ताओं को भी इसको दिखाया जाएगा। इस प्रक्रिया के पूरी होने के पश्चात मतगणना पर्यवेक्षक कंट्रोल यूनिट का स्विच ऑन करेगा। स्विच ऑन करते ही कंट्रोल यूनिट के डिस्प्ले सेक्शन में कुछ डिस्प्ले प्रदर्शित होंगी। उस डिस्प्ले के बंद होने के पश्चात कंट्रोल यूनिट का टोटल बटन दबाया जाएगा। टोटल बटन दबाने पर कंट्रोल यूनिट के डिस्प्ले सेक्शन में उस मतदान केंद्र में ईवीएम पर डाले गए कुल मतों की संख्या दिखाई देगी। इन कुल मतों की संख्या का मिलान पीठासीन अधिकारी द्वारा प्रारूप 17 सी भाग एक में लिखे गए कुल संख्या से किया जाएगा। इसकी पुष्टि की जाएगी कि दोनों ही संख्याएँ मिलान हो रही हैं। मिलान होने के पश्चात कंट्रोल यूनिट पर डाले गए मतों की कुल संख्या का परिणाम प्राप्त करने के लिए रिजल्ट सेक्शन के बाहरी द्वार में लगे हुए एड्रेस टैग को हटाया जाएगा। साथ ही ग्रीन पेपर सील को कट करके बाहरी द्वार को फ्री किया जाएगा। फिर बाहरी द्वार खोला जाएगा। बाहरी द्वार खोलने पर इनर सेक्शन में, इनर डोर में लगे हुए ग्रीन पेपर सील को यथावत रहने दिया जाएगा और रिजल्ट खंड के दिए गए छेद में से उंगली घुसा करके रिजल्ट बटन को दबाया जाएगा। ध्यान रहे, किसी भी स्थिति में इनर डोर में लगाए गए स्पेशल टैग को और उसके सील को क्षतिग्रस्त नहीं किया जाएगा। रिजल्ट बटन को दबाते ही कंट्रोल यूनिट के डिस्प्ले सेक्शन पर कैंडिडेट वार रिजल्ट डिस्प्ले होना प्रारंभ हो जाएगा, जिसमें नोटा भी सम्मिलित होगा। कंट्रोल यूनिट से प्राप्त रिजल्ट को क्रमवार प्रारूप 17 सी मतपत्र लेखा के भाग दो में लिखा जाएगा। यह प्रारूप 17 सी भाग दो पहले से ही मुद्रित रूप में रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा प्रत्येक टेबल में उपलब्ध कराया जाएगा। प्रारूप 17 सी भाग दो में अभ्यर्थियों को उसी क्रम में लिखा जाएगा जिस क्रम में बैलेट यूनिट में लगाए गए बैलेट पेपर में अभ्यर्थियों के, के नाम को लिखा गया है। यदि कंट्रोल यूनिट का रिजल्ट बटन दबाने पर कंट्रोल यूनिट के डिस्प्ले सेक्शन में इनवैलिड मैसेज शो होता है, उस स्थिति में यह ध्यान दिया जाएगा कि क्या कंट्रोल यूनिट में दिखाए गए कुल मतों की संख्या प्रारूप 17 सी भाग एक में पीठासीन अधिकारी द्वारा लिखे गए कुल संख्या से मिलान हो रहा है। यदि डाले गए मतों की कुल संख्या का मिलान प्रारूप 17 सी और कंट्रोल यूनिट में दर्शाए गए मतों की संख्या से हो रहा है, तब ऐसी स्थिति में रिटर्निंग ऑफिसर के अनुमति से मतगणना कक्ष पर मतगणना पर्यवेक्षक के द्वारा कंट्रोल कंट्रोल यूनिट का क्लोज बटन दबाया जाएगा। उसके पश्चात आगे की सामान्य प्रक्रिया अपनाई जाएगी, जो कि सामान्य अन्य मशीनों में हमने की है। यदि कुल संख्या का मिलान नहीं होता है, ऐसी स्थिति में उस कंट्रोल यूनिट को पुनः केयरिंग केस में डालकर रिटर्निंग ऑफिसर की अभिरक्षा में प्रदान कर दिया जाएगा। यदि कंट्रोल यूनिट का स्विच ऑन करने पर डिस्प्ले सेक्शन में कोई भी डिस्प्ले प्रदर्शित नहीं होता है तो यह संभव है कि उस कंट्रोल यूनिट का बैटरी ड्रेन हो गया हो। ऐसी स्थिति में आप पावर पैक बदल करके देखेंगे। पावर पैक बदल करके स्विच ऑन करने पर भी यदि डिस्प्ले नहीं आता है या क्लॉक एरर या अन्य किसी तरह का एरर यदि आता है तो ऐसी मशीनों को, ऐसे कंट्रोल यूनिट को हम अलग रख देंगे। उस राउंड में उस कंट्रोल यूनिट की उस टेबल में कोई भी गणना नहीं होगी और ये कंट्रोल यूनिट केयरिंग केस में रख करके रिटर्निंग ऑफिसर को वापस सौंप दिया जाएगा अग्रिम कार्रवाई के लिए। एक राउंड की गणना पूरी होने के पश्चात ही और उस राउंड की सारी मशीनें पुनः सीलिंग के लिए वापस भेजने के पश्चात ही रिटर्निंग ऑफिसर की अनुमति से दूसरे राउंड की गणना प्रारंभ की जाएगी और इस तरह उस विधानसभा में कुल मतदान केंद्रों की राउंड वार गणना क्रमशः की जाती रहेगी। प्रत्येक राउंड में गणना पर्यवेक्षकों के द्वारा की गई गणना और उनके द्वारा प्रारूप सत्रह सी भाग दो में लिखे गए परिणाम की पुष्टि के लिए ऑब्जर्वर के द्वारा प्रत्येक राउंड में रैंडम रूप से दो कंट्रोल यूनिट का चयन किया जाएगा और उनके टेबल पर उनके सहायक के माध्यम से पुनः कंट्रोल यूनिट में डाले गए मतों का रीवेरिफिकेशन किया जाएगा। प्रारूप सत्रह सी भाग दो में गणना पर्यवेक्षक के द्वारा लिखी गई संख्या और ऑब्जर्वर के द्वारा वेरिफिकेशन के समय प्राप्त संख्या में कोई अंतर आता है तो प्रारूप सत्रह सी भाग दो को रीवेरिफिकेशन के आधार पर सुधारा जाएगा और ऐसे गणना पर्यवेक्षक को उस टेबल से हटाकर उसकी जगह पे रिजर्व में से गणना पर्यवेक्षक की नियुक्ति की जाएगी और गणना पर्यवेक्षक के द्वारा की गई ऐसी गलती के लिए उनके विरुद्ध अनुशासनात्मक कार्रवाई की अनुशंसा की जाएगी। ऐसी स्थिति आने पर उस गणना पर्यवेक्षक के द्वारा की गई पूर्ववर्ती गणना का भी वेरिफिकेशन किया जाएगा। गणना पर्यवेक्षक के द्वारा गणना का परिणाम प्रारूप सत्रह सी भाग दो में लिख लिए जाने के पश्चात प्रारूप सत्रह सी भाग दो के सत्यापन के स्वरूप सभी मतगणना अभिकर्ताओं के हस्ताक्षर लिए जाएंगे, जो कि उस टेबल के लिए अभ्यर्थियों के द्वारा नियुक्त किए गए हैं। प्रारूप सत्रह सी भाग दो में हस्ताक्षर करवाने के पूर्व गणना पर्यवेक्षक प्रारूप सत्रह सी भाग दो में हस्ताक्षर वाले स्थान पर अभिलिखित करेगा कि यह कंट्रोल यूनिट वही कंट्रोल यूनिट है जो कि मतदान केंद्र क्रमांक अमुक में उपयोग में लाई गई है और उसके पश्चात सभी मतगणना अभिकर्ताओं के हस्ताक्षर कराए जाएंगे और स्वयं मतगणना पर्यवेक्षक के द्वारा भी हस्ताक्षर किए जाएंगे। यह प्रारूप सत्रह सी भाग दो दो प्रतियों में तैयार की जाएगी। प्रथम प्रति मूल प्रति होगी और दूसरी प्रति कार्बन प्रति होगी। प्रारूप सत्रह सी तैयार हो जाने और उसमें सभी अभिकर्ताओं के हस्ताक्षर हो जाने के पश्चात प्रारूप सत्रह सी की मूल प्रति रिटर्निंग ऑफिसर को टेबुलेशन के लिए प्रारूप 20 तैयार करने के लिए प्रदान कर दी जाएगी और प्रारूप सत्रह सी भाग दो की द्वितीय प्रति अभिकर्ताओं को प्रदान करने के लिए फोटोकॉपी कराने हेतु रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा नियुक्त अधिकारी को सौंप दी जाएगी। रिटर्निंग ऑफिसर के सहयोगी अधिकारी के द्वारा फोटोकॉपी करने के पश्चात मत प्रारूप सत्रह सी भाग दो की द्वितीय प्रति को गणना पर्यवेक्षक को वापस कर दिया जाएगा एवं फोटोकॉपियां गणना अभिकर्ताओं को प्रदाय कर दी जाएंगी और इसके प्रमाण स्वरूप प्रारूप सत्रह सी भाग दो के कार्बन कॉपी पर हस्ताक्षर प्राप्त किए जाएंगे। कंट्रोल यूनिट में डाले गए मतों की गणना के दौरान कुछ विशेष परिस्थितियां निर्मित होंगी, जिनमें पहली परिस्थिति है कंट्रोल यूनिट से रिजल्ट का प्राप्त न होना। ऐसी स्थिति में हम उस मतदान केंद्र के वीवीपैट पेपर स्लिप्स की गणना करके उस मतदान केंद्र में डाले गए कुल मतों की संख्या प्राप्त करेंगे। कुछ परिस्थितियां पूर्व से ही पहचानी गई परिस्थितियां हो सकती हैं या काउंटिंग टेबल में काउंटिंग की प्रक्रिया करने के दौरान पहचानी जा सकती हैं। इन परिस्थितियों में मॉक पोल के डेटा को कंट्रोल यूनिट से डिलीट ना किया जाना, मॉक पोल की पेपर स्लिप्स को वीवीपैट ड्रॉप बॉक्स से बाहर ना निकाला जाना या कंट्रोल यूनिट में दर्शाए जा रहे कुल मतों की संख्या का प्रारूप सत्रह सी भाग एक में उल्लिखित संख्या से मिलान न होना हो सकता है। यदि ये परिस्थितियां पूर्व से ही पहचानी गई परिस्थितियां हैं तो ऐसी स्थिति में रिटर्निंग ऑफिसर का दायित्व है कि इन सारे परिस्थितियों की जानकारी, इन सारे मतदान केंद्रों की जानकारी सभी अभ्यर्थियों को पूर्व से ही प्रदान कर दिया जाए। पूर्व से ही पहचाने गए मतदान केंद्रों की स्थिति में इन मतदान केंद्रों के लिए निर्धारित कंट्रोल यूनिट को स्ट्रांग रूम से संबंधित टेबल तक नहीं लाया जाएगा। यदि टेबल पर आने के पश्चात हमें इस तरह की स्थिति का सामना करना पड़ता है तो उसके लिए रिटर्निंग ऑफिसर का दायित्व तो होगा कि इन प्रकरणों का वह स्वयं निराकरण करे। संपूर्ण राउंड की गणना होने के पश्चात यदि इस तरह से अलग रखे गए कंट्रोल यूनिट में डाले गए कुल मतों की संख्या जीतने वाले अभ्यर्थी और रनर अप के बीच मतों के अंतर की संख्या से कम है, उस केस में इन मतदान केंद्रों की मशीनों की गणना नहीं की जाएगी और इन मतदान केंद्रों के डाले गए मतों के की गणना के बगैर ही परिणाम घोषित किया जाएगा। अन्य स्थिति में यदि इन सभी कंट्रोल यूनिट में डाले गए मतों की कुल संख्या हार जीत के अंतर की कुल संख्या के बराबर या अधिक है, तो ऐसी स्थिति में इन सभी मतदान केंद्रों के कंट्रोल यूनिट की गणना न करके वीवीपैट में डाले गए पेपर स्लिप्स की गणना की जाएगी। यदि इन मतदान केंद्रों के वीवीपैट पेपर स्लिप की गणना का निर्णय लिया जाता है और उसमें से यदि मॉक पोल के डेटा को हटा तो दिया गया है, लेकिन वीवीपैट ड्रॉप बॉक्स से मॉक पोल के स्लिप्स को बाहर नहीं निकाला गया है, ऐसी स्थिति में परिणाम निर्धारित करने के लिए मॉक पोल सर्टिफिकेट पीठासीन अधिकारी द्वारा जो मतदान केंद्र के में मतदान के दिन भरा गया है, उसमें से अभ्यर्थीवार डाले गए मॉक पोल मतों की संख्या को घटा करके परिणाम प्राप्त किया जाएगा। ऐसे मतदान केंद्र जहां परिणाम प्राप्त करने में कठिनाई हो रही है, तो ऐसे मामलों को भारत निर्वाचन आयोग के मार्गदर्शन के लिए प्रेषित किया जाएगा। वीवीपैट पेपर स्लिप्स काउंटिंग के लिए प्रत्येक विधानसभा में एक वीवीपैट काउंटिंग बूथ वीसीबी बनाया जाएगा। केवल इसी वीसीबी में ही सभी वीवीपैट पेपर स्लिप्स की एक-एक करके गणना की जाएगी। किसी भी स्थिति में सभी वीवीपैट पेपर स्लिप्स की गणना एक साथ नहीं की जाएगी। आइए अब हम वीवीपैट पेपर स्लिप्स की गणना की प्रक्रिया को समझते हैं। वीवीपैट पेपर स्लिप्स की गणना तभी प्रारंभ की जाएगी जब उस विधानसभा के सभी कंट्रोल यूनिट में डाले गए मतों की गणना का कार्य पूर्ण हो चुका है। वीवीपैट पेपर स्लिप्स की गणना के लिए विशेष रूप से बनाए गए वीवीपैट काउंटिंग बूथ का उपयोग किया जाएगा। यह वीवीपैट काउंटिंग बूथ अर्थात वीसीबी सभी तरफ से वायर मैश से कवर्ड रहेगा। सीलिंग में एक सीसी कैमरा लगाया जाएगा जो वीवीपैट पेपर स्लिप्स की काउंटिंग की पूरी प्रक्रिया को रिकॉर्ड करेगा। वीवीपैट पेपर स्लिप्स की गणना के लिए विशेष रूप से जो वीसीबी तैयार किया जाएगा उसकी लंबाई 6 फीट, चौड़ाई 6 फीट और ऊंचाई 8 फीट होगी। इस वीसीबी में ट्रांसपेरेंट कंटेनर और कैंडिडेट की संख्या के अनुसार पीजन होल युक्त कंटेनर बनाए जाएंगे ताकि उसमें प्रत्येक अभ्यर्थी को प्राप्त मतों को रखा जा सके। विधानसभा के अंतर्गत जिन वीवीपैट पेपर स्लिप्स की गणना वीसीबी में की जानी है उसका क्रम इस प्रकार होगा। वीवीपैट पेपर स्लिप्स की गणना के लिए सर्वप्रथम ऐसे मतदान केंद्रों का को चुना जाएगा जिन मतदान केंद्रों में डाले गए मतों की संख्या कंट्रोल यूनिट से प्राप्त नहीं हो पाई है। दूसरे क्रम में हम उन मतदान केंद्रों के वीवीपैट पेपर स्लिप्स की गणना को लेंगे जिन मतदान केंद्रों में मॉक पोल की प्रक्रिया को पूरी तरह से नहीं किया गया है, जिसमें मॉक पोल के डेटा को कंट्रोल यूनिट से ना हटाया जाना, मॉक पोल पेपर स्लिप्स को वीवीपैट से ना निकाला जाना या मतपत्र लेखा प्रारूप सत्रह सी भाग एक में प्रदर्शित कुल मतों की संख्या का कंट्रोल यूनिट में प्रदर्शित कुल मतों की संख्या से मिलान ना होना है। ऐसी स्थिति में जैसा कि पूर्व में ही बताया गया है, यदि इन मतदान केंद्रों में डाले गए कुल मतों की संख्या हार जीत के अंतर की कुल संख्या के बराबर या अधिक है, ऐसी स्थिति में ही इन मतदान केंद्रों में डाले गए कुल मतों की गणना वीवीपैट पेपर स्लिप से की जाएगी। तीसरे क्रम में हम उन मतदान केंद्रों की वीवीपैट पेपर स्लिप्स की गणना करेंगे जिनके बारे में अभ्यर्थी या उनके निर्वाचन अभिकर्ता या उनके गणना अभिकर्ता के द्वारा वीवीपैट पेपर स्लिप्स की काउंटिंग की मांग की गई है। लेकिन इसमें सर्वप्रथम रिटर्निंग ऑफिसर को निर्णय करना होगा कि क्या उनकी मांग को स्वीकार किया जाए या अस्वीकृत किया जाए। यदि रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा वीवीपैट पेपर स्लिप्स की काउंटिंग के मांग को स्वीकार किया जाता है, तब तीसरे क्रम में ऐसे मतदान केंद्रों के वीवीपैट पेपर स्लिप्स की गणना की जाएगी। चौथे और अंतिम क्रम में प्रत्येक विधानसभा से रैंडम रूप से चुने गए पाँच मतदान केंद्रों के वीवीपैट पेपर स्लिप्स की गणना अनिवार्य रूप से की जानी है। पाँच मतदान केंद्रों के वीवीपैट पेपर स्लिप्स के अनिवार्य सत्यापन करने के लिए हम ऐसे मतदान केंद्रों को हटा देंगे जिनके वीवीपैट पेपर स्लिप्स की गणना हम विभिन्न अन्य कारणों से कर चुके हैं। उनको रैंडम रूप से सिलेक्शन के लिए हम नहीं लेंगे। यदि किसी मतदान केंद्र में एक से अधिक वीवीपैट पेपर स्लिप्स यूज़ की गई हैं तो दोनों ही वीवीपैट की अलग-अलग गणना की जाएगी। अनिवार्य सत्यापन के लिए चुने गए पाँच मतदान केंद्रों की वीवीपैट पेपर स्लिप्स की गणना का परिणाम निर्धारित प्रारूप में भरा जाएगा, जिसमें यह प्रदर्शित किया जाएगा कि वीवीपैट से प्राप्त मतों की संख्या अभ्यर्थीवार क्या है और कंट्रोल यूनिट से अभ्यर्थीवार प्राप्त मतों की संख्या क्या है और यदि कोई अंतर आया है तो उसकी क्या स्थिति है। कंट्रोल यूनिट और वीवीपैट पर्चियों की गणना के संबंध में इस वीडियो में आपको बताया गया है। यथासंभव यह प्रयास किया गया है कि सभी तथ्यों को इसमें सम्मिलित किया जाए। अधिक जानकारी के लिए भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जारी दिशा निर्देश, उनके द्वारा जारी रिटर्निंग ऑफिसर के हैंडबुक और ईवीएम वीवीपैट पर नवीनतम मैनुअल का अध्ययन किया जाना उचित होगा। आप सभी को शुभकामनाएँ और बहुत-बहुत धन्यवाद।